Hello friends, welcome to bihari's kitchen. आज हम लोग भिंडी को एकदम बिल्कुल ही अलग तरीके से बनाएँगे, जिससे हमारे घर के बच्चे लोग जो भिंडी को नहीं पसंद करते हैं वो ज़रूर पसंद पड़ेगा उनको इस तरीके से बना के खिलाने पे। तो मैंने भिंडी को देखिए धो के मैंने काट लिया है। अब हम लोग इसको भिंडी को रेडी करते हैं, मसाला कुछ कुछ डालते हैं। तो मैंने ऊपर से थोड़ा सा नमक डाल दिया है, साथ ही में हम लोग थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च डाल देंगे और हम लोग थोड़ा सा बेसन डाल देंगे। जी हाँ, बेसन डालने से सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो चलिए हम लोग बेसन डाल के इसको अच्छी तरह से हम लोग मिला लेते हैं। तो भिंडी आपको जैसे धोने पे अगर आप कर रहे हैं धो करके तो आपको तो पानी डालने का कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपका भिंडी सूखी है तो आप ये हल्का सा पानी का छींटे मार करके आप उसको अच्छी तरह से मिला सकते हैं। तो देखिए भिंडी तो रेडी हो गया। चलिए हम लोग कढ़ाई चढ़ा लेते हैं।
इस्तेमाल करते हैं सेल्फी स्टिक का, लेकिन हर दफ़ा हम अपने हाथ को
तो कढ़ाई में हम लोग तेल डाल देंगे, सरसों का तेल। आप रिफाइन ऑयल जो ये तेल यूज़ करते हैं आप वही तेल डालिए। तो तेल मैंने डाल दिया है। अभी थोड़ा सा तेल डालेंगे क्योंकि हमको दोबारा तेल यूज़ करना है, तो ज़्यादा तेल नहीं यूज़ करेंगे। तो हम लोग इस देखिए तेल गर्म हो गया। अब हम लोग सारी भिंडी को डाल करके इसको अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। और गैस का फ्लेम बिल्कुल ही लो रखेंगे ताकि ये आराम से धीरे धीरे पके। इसमें कोई जल्दबाजी नहीं करना है। गैस का फ्लेम हाई तो बिल्कुल नहीं, ना मीडियम। आपको गैस का फ्लेम को लो ही रखना है। अब हम लोग इसको कम फ्लेम में ही एकदम धीरे धीरे इसको फ्राई करेंगे। और जब तक फ्रेंड्स फ्राई हो रहा है भिंडी तब तक आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखिए इस तरीके से फ्राई हो रहा है, ये ऊपर से क्रंची हो जाएगा और अंदर से सॉफ्ट रहेगा।
ये चेयर की तरफ़ मूव होगा और साथ ही साइड
हम लोग इसको थोड़ी देर ऐसे ही भूंजेंगे।
पॉकेट में रखकर घूम सकते हैं। और इसमें आपको एक्सेलरेट का ऑप्शन मिल जाता है।
भिंडी को हम लोग को आधा से अधिक पका लेना है, इसीलिए ताकि हम लोग इसको जब डालेंगे ग्रेवी में तब ये पका हुआ हो, ज़्यादा कच्चा ना हो। तो देखिए भिंडी अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। हम लोग इसको अब निकाल लेंगे।
मुश्किल होता है और अगर हमें सीढ़ियों से ले जाना हो तो वो और ज़्यादा मुश्किल होता है। इसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं इस कार्ट
अब हम लोग इसी कढ़ाई में और थोड़ा सा तेल तेल डाल लेंगे।
सामान को इजीली लिफ्ट कर सकते हैं। साथ ही इसमें ट्राई व्हील्स लगे होते हैं, जिसकी हेल्प से आप सामान को स्टेयर्स में भी चढ़ा सकते हैं। ये कार्ट एल्यूमिनियम की बनी होती है, जिसकी वजह से काफ़ी
और देखिए तेल को गर्म होने के बाद हम इसमें जीरा का फ़ोरन डाल देंगे। जब जीरा आपका चटकने लगे उसके बाद हम लोग इसमें एक बड़ा सा मैंने प्याज ले लिया है, इसको मैंने महीन काट लिया है। काट करके मैंने इसको तेल में डाल दिया। अब इसको हम लोग भी आराम से भूंजेंगे। गैस का फ्लेम अभी भी लो रहेगा।
देखिए प्याज इस तरीके से भूनना है। ये अच्छी तरह से गुलाबी जब हो जाएगा उसके बाद ही हम लोग मसाला डालेंगे। तो देखिए प्याज बहुत अच्छी तरह से भुंजा चुका है। अब हम लोग इसमें मसाला डालते हैं। तो मैंने यहाँ एक चम्मच लहसुन, अदरक और मिर्च का मैंने पेस्ट ले लिया है। ज़्यादा मसाला नहीं डालेंगे, बस मैंने एक चम्मच लिया है। साथ में हम लोग सूखे मसाले भी डालेंगे।
करके आप डोर को ओपन कर पाएँगे।
तो देखिए मैंने इसी में मैंने थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च डाला है। छोटे चम्मच से मैंने एक चम्मच डाला है।
सकते हैं छोटे से वैक्यूम का, जिसे आप यूएसबी
साथ ही में हम लोग यहाँ पे धनिया पाउडर डाल देंगे। तो वो भी मैंने एक चम्मच डाला है। छोटे चम्मच से मैंने एक चम्मच डाला है।
जिसे आप कीबोर्ड की डस्ट को बड़ी आसानी से
इसको हम लोग भूंजेंगे, थोड़ी देर चला लेंगे।
के बाद आप इसे रिमूव भी कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपका भी कीबोर्ड गंदा हो जाता है तो आप इसे परचेज कर सकते हैं।
उसके बाद मैंने थोड़ा सा जीरा गुलके का पाउडर डाला है। छोटे चम्मच से मैंने डाला है एक चम्मच। तो हम लोग यहाँ आधा चम्मच, छोटे चम्मच से भी आधा चम्मच हम लोग यहाँ पे हल्दी डालेंगे। और मैंने यहाँ पे थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डाला है। इसको हल्का सा पानी दे करके हम लोग इसको अच्छी तरह से भूंज लेंगे।
तो एक बार इस गैजेट को ज़रूर देखें, क्योंकि नॉर्मली तो
तो देखिए मसाला बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। अब हम लोग इसमें एक छोटी कटोरी में इसमें दही डाल देंगे। तो दही आपका रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, ठंडा दही नहीं हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे। गैस का फ्लेम अभी भी लो है, इसको हम लोग धीरे धीरे मिलाएँगे। साथ में हम लोग थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे। तो आपको ग्रेवी जैसे चाहिए उसके अनुसार ही हम लोग यहाँ पे ले लेंगे। इसको हम लोग अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो मैंने थोड़ा सा और पानी डाल दिया है। इसको अच्छी तरह से मिला लिया मैंने। अब इसमें हम लोग नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे। तो मैंने सिर्फ ग्रेवी के अनुसार ही मैंने नमक डाला है, क्योंकि मैंने भिंडी में नमक दे चुका, मैंने दे दिया था। तो सिर्फ ग्रेवी के अनुसार ही इसमें नमक डालेंगे। इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो इसको अच्छी तरह से उबलने देंगे। तो देखिए बॉयल हल्का हल्का हो चुका है। इसको हम लोग गैस का फ्लेम अभी भी लो है। अब हम इसमें भिंडी डाल देंगे। तो देखिए अब हम इसको मिला करके इसको हम लोग कवर करके अच्छी तरह से मिला देंगे। इसको हम लोग कवर करके दो मिनट और पकने के लिए रख देंगे। तो दो मिनट में भिंडी अच्छी तरह से पक जाएगी। तो देखिए हो चुका है, ये सब्ज़ी बनके बिल्कुल रेडी है। अब हम लोग गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे।
सब्जी बनके बिल्कुल रेडी है, लेकिन हम लोग सर्व करने से पहले इसमें हम लोग थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे, इससे टेस्ट और इसका बढ़ जाएगा। तो चलिए इसको अच्छी तरह से मिला देते हैं और हम इसको सर्व कर लेते हैं। साथ ही मेरा चैनल आप लोगों को पसंद आता है, मेरा वीडियो पसंद आता है तो आप लोग प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही मेरे चैनल को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।